हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल exam dose पे। मैं प्रवीण कुमार आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि जो भारत का अटॉर्नी जनरल है उसके लिए क्या-क्या प्रावधान है भारतीय संविधान में और उसके पास क्या राइट्स हैं, वो सारी चीज़ें हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस की थी। तो आज हम parliament शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें हम lok sabha, Rajya sabha ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे, क्योंकि इनसे बहुत सारे exams में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते रहे हैं। तो हम कुछ बिंदुओं के माध्यम से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस या जितने भी इनके जो कॉन्सेप्ट्स हैं उन सबको पढ़ेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं parliament. अगर बात की जाए विधायिका की, क्योंकि जो parliament है मोस्टली इसका काम क्या है, विधि बनाने का ही काम है। तो जो विधि बनाने की बात करी जाए तो विधायिका, तो विधि, विधायिका का कार्य क्या होता है, विधि बनाने का काम होता है। मतलब लेजिस्लेचर जो होता है उसका काम क्या है, विधि बनाने का काम होता है। तो विधि जो बनाई जाती है वह दो लेवल पे बनाई जाती है, एक यूनियन लेवल पे और दूसरी स्टेट लेवल पे। तो जो यूनियन लेवल पे विधि बनाई जाती है उसमें क्या है, sansad विधि बनाती है। तो sansad जो होती है parliament, उसके वो विधि बनाती है, और जो राज्यों पर बनाती है वो विधान मंडल बनाता है, अर्थात जो विधानसभाएँ वह बनाती हैं, विधानसभा और विधान परिषद मिलकर। तो आज हम सेंट्रल लेवल की बात करेंगे, यूनियन लेवल की बात की करेंगे। तो हम शुरू करते हैं parliament. तो विधायिका का काम क्या है, विधि बनाने का काम है। तो जो यूनियन लेवल पर जो बनाएगी वह क्या है, parliament बनाती है। तो हमारे यहाँ पे क्या है, बाई कैमरल गवर्नमेंट है, मतलब क्या है, द्विसदनीय व्यवस्था की गई है, parliament की द्विसदनीय व्यवस्था की गई है, बाई कैमरल है, जिसमें एक क्या है lok sabha और दूसरा क्या है Rajya sabha है। तो अगर बात की जाए तो ये parliament और parliament के कौन कौन से वो हैं, एक council of states जिसको Rajya sabha कहते हैं, और दूसरा क्या है lok sabha, house of peoples. तो बात की जाए अनुच्छेद 79 की, तो अनुच्छेद 79 में जो भारत का sansad है अर्थात parliament जो है उसका कंपोजिशन दे रखा है कि parliament में कौन-कौन होगा। तो parliament के जो तीन अंग होते हैं, तो parliament के क्या हैं, तीन एलिमेंट होते हैं। एक आपका प्रेसिडेंट, जो फर्स्ट जो मेन हेड है वह प्रेसिडेंट हो गया, और दूसरा क्या हो गया Rajya sabha, और तीसरा हो गया lok sabha. तो जो parliament है उसके तीन अंग, प्रेसिडेंट, lok sabha और Rajya sabha. तो अनुच्छेद 79 जो है, तो अनुच्छेद 79 में यही बताया गया है कि एक कौन होगा, एक प्रेसिडेंट होगा, और दूसरा क्या होगा lok sabha, और तीसरा क्या होगा Rajya sabha. ये तीन मिलकर क्या बनाते हैं, तीन मिलकर बनाते हैं parliament को। तो राष्ट्रपति को हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो बात की जाए तो 79 में इन तीनों का वर्णन दिया गया है, राष्ट्रपति, lok sabha और Rajya sabha का। Then जो Rajya sabha है, Rajya sabha को अनुच्छेद 80, जो अनुच्छेद 80 है उसमें डिटेल में बताया गया है, और lok sabha के बारे में 81। तो आज हम पढ़ेंगे Rajya sabha.
तो Rajya sabha की बात की जाए तो Rajya sabha अनुच्छेद 80 में वर्णित है। तो Rajya sabha को कई बार प्रश्न ऐसे भी पूछ लिया जाता है कि Rajya sabha के बहुत अलग अलग नाम हैं, तो उनके बारे में भी प्रश्न पूछ लिया जाता है। तो Rajya sabha को हम विशेषज्ञ सदन भी कहते हैं और अपर हाउस भी कहते हैं। अपर हाउस it means उच्च सदन या फिर विशेषज्ञ सदन या वरिष्ठ सदन। तो माना जाए तो इसको विशेषज्ञ सदन क्यों कहा जाता है? तो इसको विशेषज्ञ सदन इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें आ, सबसे पहले राष्ट्रपति क्या है, ट्वेल्व मेंबर्स को क्या करता है, अपॉइंट करता है, और वह क्या होते हैं, अपने फील्ड के किसी न किसी अपने फील्ड के क्या होते हैं, एक्सपर्ट्स होते हैं। तो इसलिए उसको विशेषज्ञ सदन भी कहा जाता है। और दूसरा, जब कोई बिल है या विधेयक है वो जो lok sabha में क्या होता है, lok sabha से फाइनली किसके पास जाता है, Rajya sabha के पास भी जाता है। तो Rajya sabha उस पर अपनी सलाह भी देती है, तो इसलिए उसको और क्या बोल दिया जाता है, विशेषज्ञ सदन। तो अगर देखा जाए Rajya sabha के क्या क्या नाम है, तो इसको उच्च सदन भी बोला जाता है, अर्थात अपर हाउस, और द्वितीय सदन के नाम से भी Rajya sabha को जाना जाता है, वरिष्ठ सदन के नाम से भी Rajya sabha को जाना जाता है, और विशेषज्ञ सदन के नाम से भी Rajya sabha को जाना जाता है, अर्थात council of states के बारे में हमने बात की। अगर बात की जाए अनुच्छेद 80 की, तो अनुच्छेद 80 में Rajya sabha का जो है कंपोजिशन दे रखा है कि Rajya sabha का कंपोजिशन क्या होगा या Rajya sabha की संरचना क्या होगी। तो 79 में हमने पढ़ा था parliament, और parliament के तीन अंग पढ़े थे, प्रेसिडेंट, lok sabha और Rajya sabha. तो 79 में तीनों का वर्णन, देन 80 में क्या है, Rajya sabha. तो Rajya sabha को हम क्या है डिटेल में अनुच्छेद 80 में दे रखा है। तो Rajya sabha का जो कंपोजिशन है वह दे रखा है कि Rajya sabha का कंपोजिशन क्या होगा। तो अगर बात की जाए मेंबर्स के बेस पे, तो जो मैक्सिमम सीट होंगी Rajya sabha में वो 250 होंगी। तो राज्य Rajya sabha में जो मेंबर्स होंगे मैक्सिमम 250 हो सकते हैं, 250 से ज़्यादा नहीं होंगे, उससे कम होंगे नो प्रॉब्लम, बट 250 से ज़्यादा नहीं होंगे। तो मैक्सिमम की बात की जाए तो मैक्सिमम 250। अगर प्रेजेंट में बात की जाए कि प्रेजेंट में कितने मेंबर्स हैं, तो प्रेजेंट में इसमें क्या है 245 मेंबर्स हैं। जो 245 मेंबर्स हैं उनमें क्या है टू टू थर्टी थ्री और 12। तो मैक्सिमम 250, 250 में से प्रेजेंट में कितने हैं 245, और 245 में से 233 हैं। 233 कहाँ से आते हैं, स्टेट से आते हैं प्लस यूनियन टेरिटरी। तो जो 233 हैं वह क्या है, स्टेट और यूनियन यूनियन टेरिटरी से मिलकर बने, और 12 क्या हैं, 12 एक है नॉमिनेटेड हैं किसकी तरफ से, प्रेसिडेंट की तरफ से। तो ये प्रश्न भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि Rajya sabha में राष्ट्रपति जो है कितने मेंबर्स को क्या करता है, अपॉइंट करता है। तो 12 मेंबर्स को राष्ट्रपति अपॉइंट करता है। तो ये 233 जो हैं, अब 233 को भी ब्रीफ में देखा जाए तो ये 233 में 233 जो ये क्या है, ये कहाँ से आते हैं, स्टेट से और यूनियन टेरिटरी से, स्टेट प्लस यूनियन टेरिटरी से। तो अगर इसमें स्टेट से देखा जाए तो 229 स्टेट से और 4 यूनियन टेरिटरी से। तो 229 और 4 ये हो गए 233, प्लस में 12 अपॉइंटेड बाय प्रेसिडेंट, 12 अपॉइंटेड बाय प्रेसिडेंट, तो टोटल कितने हो गए 245। तो वर्तमान में बात की जाए तो जो Rajya sabha में मेंबर्स हैं वह 245 हैं और मैक्सिमम कितने हो सकते हैं तो वह 250 हो सकते हैं। तो आर्टिकल 80 में जो है क्या है इसकी कंपोजिशन ऑफ Rajya sabha है कि Rajya sabha का कंपोजिशन क्या होगा, तो मैक्सिमम 250 और प्रेजेंट में 245, जिसमें से 233 स्टेट्स प्लस यूनियन टेरिटरी से, और जिसमें भी अगर उसको और तोड़ा जाए तो 229 plus 4 and plus 12 appointed by the president of India. अब बात की जाए कि Rajya sabha की सीटों का बंटवारा कैसे होगा, तो Rajya sabha की सीटों का बंटवारा कैसे होगा, एक्चुअली होता क्या है, जो Rajya sabha है, जो Rajya sabha में जो मेंबर्स होते हैं वह स्टेट्स से, जो स्टेट्स की असेंबली होती है, मतलब सभा जो है, विधानसभा जो होती है, विधानसभा से चुनकर भेजे जाते हैं। मतलब अनुपातिक प्रतिनिधित्व के हिसाब से क्या है, विधानसभा से अपने अपने प्रतिनिधि कहाँ भेजते हैं, जो स्टेट्स हैं वो Rajya sabha में अपने अपने प्रतिनिधि भेजते हैं। तो स्टेट्स के जो असेंबली होती है वह क्या करती है, अपने अपने प्रतिनिधि कहाँ भेजती है चुनकर, Rajya sabha में चुनकर भेजती है। तो इनकी बात की जाए कि Rajya sabha की सीटों का बंटवारा कैसे होगा, तो यह अनुसूची 4 में जो है schedule 4 of the Indian constitution उसमें दे रखा है कि Rajya sabha की सीटों का बंटवारा कैसे होगा। चूँकि Rajya sabha की सीटों का बंटवारा पॉपुलेशन के बेस पर होता है, जनसंख्या के बेस पर होता है, तो जनसंख्या किसी राज्य की कम है, किसी राज्य की ज़्यादा है, तो इसके हिसाब से क्या है, सीटें क्या हैं, जो सीटों का विभाजन है उसमें क्या आएगी, पारदर्शिता नहीं आएगी और पूरी तरह से जो है, मान लिया जाए किसी जो स्टेट है उसकी पॉपुलेशन ज़्यादा है तो वहाँ से सीटें ज़्यादा हो जाएंगी और जिसकी कम है वहाँ से सीटें कम हो जाएंगी। तो इसी में क्या है, जो बंटवारा हुआ है वह अनुसूची 4 के बेस पे दिया गया है कि जो शेड्यूल 4 है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, उसके हिसाब से क्या है, Rajya sabha की सीटों का बंटवारा होगा और यह जनसंख्या के आधार पर होता है। तो यह जनसंख्या के आधार पर होता है। तो इसमें भी क्या है कि मान लो जिस स्टेट की जनसंख्या है तो पहले 50 लाख पे, जो पहले 50 लाख होंगे, तो जो पहले 50 लाख होंगे उस पर क्या है, 5 कैंडिडेट्स या फिर 5 प्रतिनिधि चुने जाएंगे, 5 प्रतिनिधि।
तो अगर पहली जो 50 लाख की पॉपुलेशन होगी उसमें 5 प्रतिनिधि चुने जाएंगे, देन उसके बाद जो 20 लाख होंगे, अर्थात पहले बार 50 लाख, 50 लाख पे 5, देन उसके बाद प्रत्येक 20 लाख पे, प्रत्येक 20 लाख की पॉपुलेशन पे एक प्रतिनिधि चुना जाएगा, या फिर एक प्रतिनिधि इसमें कहाँ भेजा जाएगा, Rajya sabha में भेजा जाएगा। तो यह क्या है, Rajya sabha की सीटों का बंटवारा है जनसंख्या के आधार पर। अगर बात की जाए कि Rajya sabha के सदस्यों का निर्वाचन कैसे होता है, तो जो Rajya sabha के सदस्यों का निर्वाचन होता है वह राज्यों की, वह राज्यों की क्या है, जो स्टेट्स हैं उनकी विधानसभा, उनकी विधानसभा लेजिस्लेटिव असेंबली, तो जो स्टेट्स की विधानसभाएं वह क्या है, इनका निर्वाचन करती हैं। और निर्वाचन में क्या है, ए, वही है एकल संक्रमणीय मत होता है और क्या है, अनुपातिक प्रतिनिधित्व होता है। तो अनुपातिक इसलिए होता है क्योंकि पॉपुलेशन क्या है, हर स्टेट की अलग-अलग है, तो इनके रिप्रेजेंटेटिव्स जो हैं अपर हाउस में अर्थात Rajya sabha में बराबर जाएं, इसलिए इनका प्रतिनिधित्व कैसे होता है, समान अनुपातिक प्रतिनिधित्व होता है और एकल संक्रमणीय मत द्वारा होता है। अब बात की जाए कि Rajya sabha में मनोनीत सदस्यों की, तो Rajya sabha में जो आ, कुछ क्या है मेंबर्स को क्या उन्हें अपॉइंट किए जाते हैं। तो Rajya sabha में जो मेंबर्स अपॉइंट किए जाते हैं वह ट्वेल्व मेंबर्स अपॉइंट किए जाते हैं। इनको अपॉइंट कौन करता है, तो राष्ट्रपति द्वारा यह अपॉइंटेड होते हैं। तो राज्य, राज, राष्ट्रपति बारह मेंबर्स को Rajya sabha में अपॉइंट करता है और यह जो बारह मेंबर्स होते हैं यह अपने किसी न किसी फील्ड में क्या होते हैं, विशेषज्ञ होते हैं। और वह फील्ड क्या है, या तो साहित्य से होना चाहिए, या आर्ट से होना चाहिए, या विज्ञान से होना चाहिए, या फिर बात की जाए तो कला से होना चाहिए। तो जो बारह मेंबर्स हैं नॉमिनेटेड होते हैं वह लिटरेचर अर्थात साहित्य, विज्ञान, साइंस, कला, आर्ट और समाज सेवा, सोशल सर्विस। तो यह जो चार फील्ड हैं, इन चार फील्डों के जो होते हैं एक्सपर्ट्स होते हैं, उनको क्या है ट्वेल्व मेंबर्स को राष्ट्रपति नॉमिनेट करता है किसमें, Rajya sabha में। तो Rajya sabha में हमने देखा था 245 जो है प्रेजेंट में, 245 में से 233 प्लस 12 थे। यही 12 कौन थे जिनको मनोनीत किया था राष्ट्रपति जी ने। अगर बात की जाए तो Rajya sabha को एक स्थायी सदन के नाम से भी जाना जाता है। तो Rajya sabha को स्थायी सदन या फिर परमानेंट हाउस के नाम से भी जाना जाता है। अगर परमानेंट हाउस की बात की जाए तो इसको परमानेंट हाउस इसलिए कहा जाता है Rajya sabha क्या है? परमानेंट हाउस है। इसको परमानेंट हाउस इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह कभी डिसॉल्व नहीं होती, यह कभी भंग नहीं होती। तो आ, इसके इसके लिए बहुत सारे ऑब्जेक्टिव आज तक एग्जाम में आए हैं जिसमें यह पूछा, मतलब एक ट्रिक की तरह घुमा के दे दिया जाता है कि, कि Rajya sabha को कौन भंग कर सकता है, अर्थात कौन डिसॉल्व कर सकता है। तो ऑप्शंस होते हैं प्रेसिडेंट एंड दो तीन ऑप्शन और होते हैं। तो इसका ऑप्शन जो है वह Rajya sabha कभी भंग नहीं होती है, अर्थात Rajya sabha कभी डिसॉल्व नहीं होती है, कभी भी विघटित नहीं होती है। तो Rajya sabha इसीलिए क्या है, स्थायी सदन है, यह कभी भंग नहीं होती है। लेकिन इसके मेंबर्स क्या है, इसका जो सामान्य कार्यकाल देखा जाए, अगर मेंबर्स का कार्यकाल, इसका Rajya sabha का तो कोई कार्यकाल होगा नहीं क्योंकि यह तो कभी परमानेंट परमानेंट है, यह कभी भंग नहीं होती है। तो जो इसके मेंबर्स हैं उनके कार्यकाल की अगर बात की जाए तो उनका टाइम पीरियड जो होगा वह क्या है, छः वर्ष का होता है। तो सामान्य कार्यकाल जो है वह छः वर्ष का होता है। तो छः वर्ष में क्या है, इसमें भी क्या होता है कि जो एक तिहाई मेंबर होते हैं, वन थर्ड जो मेंबर होते हैं, one third members one third members हर दो साल पे क्या हो जाते हैं, रिटायर हो जाते हैं। क्योंकि यह परमानेंट मेंबर है, जो परमानेंट क्या है, परमानेंट हाउस है, तो यह कभी भंग नहीं होगा, तो इसके मेंबर्स तो चेंज होंगे हर साल, मतलब इसके मेंबर्स तो चेंज होंगे। तो इसके मेंबर्स कैसे चेंज होते हैं, तो इसके जो वन थर्ड मेंबर होते हैं, तो वन थर्ड मेंबर हर दो साल में जो है रिटायर चले जाते हैं। और जब हर दो साल में रिटायर चले जाते हैं तो इस हिसाब से क्या है, वन थर्ड दो साल में चले गए, नेक्स्ट दो साल में वन थर्ड चले गए, और नेक्स्ट दो साल में वन थर्ड चले गए, और टोटल कितना हो जाएगा, वन थर्ड पहली साल में वन थर्ड, दो साल में वन थर्ड, देन अगली दो साल में वन थर्ड, और अगली दो साल में वन थर्ड। जब इनको सॉल्व करेंगे तो L C M three by three अर्थात वन। तो मतलब क्या है, छः साल के अंदर अंदर पूरी lok sabha क्या, पूरी Rajya sabha क्या है, नई हो जाती है, मतलब नए मेंबर्स हो जाते हैं। तो इसलिए इसका सामान्य कार्यकाल क्या है, छः वर्ष होता है। तो जो इसके मेंबर्स हैं हर दो साल में एक तिहाई मेंबर्स जो है रिटायर हो जाते हैं, और टोटल मेंबर्स क्या है, छः साल के अंदर अंदर पूरी जो Rajya sabha है उसके नए मेंबर्स हो जाते हैं। तो अगर बात की जाए कि जब पहली Rajya sabha बनी होगी, तो जब पहली Rajya sabha बनी होगी तो उस समय पर किस तरह से इन्होंने वन थर्ड मेंबर्स को हटाया होगा, क्योंकि इसका तो सामान्य कार्यकाल छः वर्ष का होता है एक मेंबर का। तो जब ना स्टार्टिंग में उन्नीस सौ बावन में, 1952 में जब यह Rajya sabha बनी थी तो इसके मेंबर्स कैसे हटाए गए होंगे। तो इसमें क्या है, राष्ट्रपति ने क्या किया था, अपने स्वविवेक का प्रयोग किया था, और उसमें क्या किया गया था, एक तरह से पासा पासा वाला सिस्टम चला था, मतलब पर्ची डाली गई थी, तो जिन व्यक्तियों के भी, जिन जिन वन थर्ड व्यक्तियों का पर्ची में क्या था, नाम आ गया था, उनको हटा दिया गया था। तो इसी प्रकार क्या है, सेकंड सेकंड टाइम भी जब आया आगे अगली दो साल में, देन फिर सेम प्रोसेस अपनाई गई। और जब थर्ड टाइम आया तो थर्ड टाइम में भी क्या है, प्रोसेस अपनाई गई और उसके बाद क्या है, एक रोटेशन बन गया। और रोटेशन बनने के बाद क्या है, हर जो छः साल में क्या है, पूरी लोक Rajya sabha के नए मेंबर्स आ जाते हैं। तो यह एक स्थायी सदन है, कभी भंग नहीं होता है। और सामान्य कार्यकाल की बात करें तो छः वर्ष होता है। अगर बात की जाए कि Rajya sabha का सदस्य बनने के लिए क्या-क्या आपके पास क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए, तो Rajya sabha का सदस्य बनने के लिए क्वालिफिकेशन भारत का नागरिक होना चाहिए, भारत का नागरिक होना चाहिए। और एज क्या है, एज थर्टी ईयर्स की कम से कम क्या है, एज होनी चाहिए। तो भारत का नागरिक होगा और कम से कम तीस साल की उम्र होगी और मतदाता के तौर पे क्या है, पंजीकृत होगा, अर्थात एक वोटर के तौर पे भारत में रजिस्टर्ड होगा। तो भारत का नागरिक, आयु तीस वर्ष और मतदाता के तौर पर पंजीकृत होगा। अगर बात की जाए Rajya sabha के सदस्यों का पद त्याग, तो Rajya sabha के सदस्य क्या हैं, अपना पद त्याग कर सकते हैं। सभापति को क्या दे देते हैं, अपना रेजिग्नेशन दे देते हैं। तो Rajya sabha के सदस्य अपना रेजिग्नेशन किसको देते हैं, सभापति को देते हैं। अगर मान लिया जाए कि Rajya sabha का कोई मेंबर है और Rajya sabha का मेंबर्स क्या है, टोटल मेंबर्स क्या है, आ, हर छः साल पे तो उनके एक तरह से क्या है, वन, वन थर्ड दो साल पे जाते हैं और छः साल में नई Rajya sabha बन जाती है। लेकिन अगर किसी व्यक्ति का जो सदस्य है Rajya sabha का, बीच में ही क्या है, वो या तो पदत्याग कर दे, या तो अपना रेजिग्नेशन दे दे, या फिर क्या है उसकी मृत्यु हो जाए, या तो रेजिग्नेशन दे दे या मृत्यु हो जाए। तो ऐसी केस में क्या है, Rajya sabha के सदस्यों को क्या होता है फिर, जैसे कोई व्यक्ति की डेथ हो गई, Rajya sabha के किसी मेंबर की डेथ हो गई, तो उसकी जगह पोस्ट वैकेंट हो गई। तो जब वह पोस्ट वैकेंट हो जाएगी या जब सीट खाली हो जाएगी तो उसके लिए क्या है, बाई इलेक्शन करा लिए जाते हैं। तो उसके लिए बाई इलेक्शन करा लिए जाते हैं। तो अब जो बाई इलेक्शन होगा, अभी तक हमने पढ़ा था राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के केस में कि अगर इनका पदत्याग हो जाता है या फिर इनको हटा दिया जाता है तो इनकी जगह जो नया राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति जो चुना जाता है, इलेक्टेड होता है, तो वह क्या है, वह पूरे पाँच साल के लिए दोबारा से कार्य करता है। तो जो नया व्यक्ति आएगा वह पूरा पाँच साल का अपना टेन्योर पूरा करता है, लेकिन Rajya sabha के साथ ऐसा नहीं है। तो इसको हम कंपेयर करके याद रख सकते हैं। तो Rajya sabha के साथ ऐसा नहीं है। अगर Rajya sabha का कोई मेंबर है, Rajya sabha का कोई मेंबर है और अगर उसकी डेथ हो जाती है तो उसकी जगह क्या है, उसकी डेथ होने पर क्या उसकी जगह बाई इलेक्शन करा लिए जाते हैं। और जो बाई इलेक्शन होता है वह बाई इलेक्शन होता है, देन जो नया व्यक्ति आता है वह बचे हुए कार्यकाल के लिए Rajya sabha का मेंबर होता है। मान लिया जाए कि अगर कोई Rajya sabha का मेंबर है और वह दो साल के लिए क्या है, दो साल में, दो साल उसने क्या है Rajya sabha का मेंबर रहा और दो साल बाद उसकी क्या हो गई, डेथ हो गई।
अगर दो साल बाद उसकी डेथ हो गई तो अभी इसके पास कितने साल बचे थे? चार साल और रहना था इसको सदस्य, लेकिन यह तो दो साल में ही मर गया, टोटल छः साल रहना था, दो साल बाद यह मर गया तो चार साल इसके बच गए। तो जब इसकी जगह बाई इलेक्शन होगा और इसकी जगह जो नया मेंबर जो चुना जाएगा तो वह मेंबर जो बचे हुआ इसका टाइम था अर्थात चार साल यहाँ पे, तो चार साल के लिए वह मेंबर Rajya sabha का माना जाएगा। अगर तीन साल में उसकी मृत्यु हुई होती तो तीन साल यहाँ बच गए होते, तो जो नया मेंबर आता वह तीन साल के लिए रहता। तो Rajya sabha के सदस्यों का पदत्याग, सभापति को लेटर लिख के वो अपना पदत्याग कर सकते हैं। और अगर उनकी रिक्ति होती है, अगर किसी वजह किसी वजह से उनका क्या पोस्ट वेकेंट हो जाती है, तो वह क्या है, उनकी जगह उपचुनाव कराए जाते हैं, बाई इलेक्शन कराए जाते हैं। और बाई इलेक्शन के बाद जो नया कार्यकाल होता है नए सदस्य का, वह जो पुराना सदस्य जिसकी डेथ हो गई है उसका बचा हुआ कार्यकाल होता है, उसके उसी टाइम के लिए मेंबर रहता है। और Rajya sabha में जो सांसद हैं वह बाईस भाषाओं में भाषण दे सकते हैं। तो बाईस भाषण बाईस भाषाओं में भाषण देने की व्यवस्था Rajya sabha में की गई है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये parliament sansad का जो Rajya sabha था यह पसंद आया होगा। एक Rajya sabha से जो फैक्ट्स रिलेटेड क्वेश्चन है वो थोड़ा सा वीडियो और एक बना के अपलोड कर दिया जाएगा, जिससे कि क्या है कोई भी प्रश्न आपका एग्जाम में ना छूटे। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.